Godh bharai, जिसे baby shower के रूप में भी जाना जाता है, एक पारंपरिक भारतीय समारोह है जिसे आमतौर पर गर्भावस्था के सातवें महीने के दौरान किया जाता है। ये समारोह आमतौर पर होने वाली मां के घर पर आयोजित किया जाता है और इसमें भावी मां के परिवार और करीबी दोस्त शामिल होते हैं। समारोह को मां और बच्चे को आशीर्वाद देने और परिवार के नए सदस्य के आगमन का जश्न मनाने का एक तरीका माना जाता है। भारतीय परंपरा। समारोह के दौरान होने वाली मां को आमतौर पर एक विशेष कुर्सी पर बैठाया जाता है और परिवार और दोस्त बारी बारी से उसके माथे और शरीर के अन्य हिस्सों पर हल्दी, चंदन और अन्य जड़ी बूटियों का लेप लगाते हैं। माना जाता है कि पेस्ट में एंटीसेप्टिक गुण होते हैं और मां और बच्चे को अच्छी किस्मत लाते हैं। समारोह में अन्य रस्में भी शामिल हैं, जैसे कि मेहंदी मां के हाथों और पैरों पर लगाना और पारंपरिक गीत और प्रार्थनाएं गाना। होने वाली मां को बच्चे के लिए कपड़े, गहने और अन्य सामान भी उपहार में दिया जाता है और इस अवसर को मनाने के लिए आमतौर पर एक दावत होती है। ये ध्यान देने योग्य है कि क्षेत्र, समुदाय या परिवार के आधार पर गोद भराई समारोह में विभिन्न विविधताएं और रीति रिवाज हो सकते हैं। कुछ समुदाय इसे आठवें महीने में कर सकते हैं और कुछ इसे बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। गतिविधियां। गोद भराई के खेल और गतिविधियां भी उत्सव का एक लोकप्रिय हिस्सा है और इसमें मां के पेट के आकार का अनुमान लगाने, बच्चे का नामकरण करने और सजाने जैसी चीजें शामिल हो सकती हैं। कुछ गोद भराई में आशीर्वाद, प्रार्थना और अनुष्ठान जैसे पारंपरिक तत्व भी शामिल होते हैं। बेबी शावर कितने आम है? ये ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि जबकि गोद भराई को एक पारंपरिक और सांस्कृतिक अभ्यास माना जाता है, यह अनिवार्य नहीं है और कुछ लोग व्यक्तिगत पसंद या परिस्थितियों के आधार पर इसका पालन नहीं करना चुन सकते हैं। गर्भावस्था के दौरान उचित प्रसव पूर्व देखभाल और मार्गदर्शन के लिए स्वास्थ्य सेवा प्रदाता से परामर्श करना भी महत्वपूर्ण है। समारोह के पारंपरिक और सांस्कृतिक पहलुओं के अलावा गोद भराई को गर्भवती मां के लिए अपने परिवार और दोस्तों के साथ मिलने और भावनात्मक समर्थन और प्रोत्साहन प्राप्त करने का समय भी माना जाता है। प्रियजनों का जमावड़ा होने वाली मां के लिए एक उत्सव है, प्यार और मूल्यवान महसूस करने का एक अवसर है, क्योंकि वो गर्भावस्था के दौरान अपने शरीर और दिमाग में होने वाले कई बदलावों को नेविगेट करती है। आधुनिक समय में चलन। आधुनिक समय में कुछ परिवार गोद भराई को अलग तरीके से मनाने का विकल्प चुनते हैं, जैसे कि गोद भराई पार्टी, जो एक ऐसा चलन है जो भारत में तेजी से लोकप्रिय हो रहा है। ये पारंपरिक समारोह के कुछ तत्वों को शामिल करते हुए परिवार और दोस्तों के साथ नए आगमन का जश्न मनाने का एक तरीका है। अंत में ये याद रखना महत्वपूर्ण है कि गर्भावस्था और प्रसव एक विशेष समय है और आप अपने नए बच्चे के आगमन का जश्न मनाने और तैयार करने के लिए जो भी तरीका चुनते हैं, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस पल का आनंद लें और इसे अपने प्रियजनों के साथ साझा करें। अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना न भूलें। ऐसी प्रेगनेंसी से संबंधित वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब और फॉलो करें। आप हमसे यूट्यूब और फेसबुक दोनों जगह जुड़ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।